सभी दोस्तों को रजनी का प्यार भरा नमस्कार। तो आज मैं शेयर करने जा रही हूँ अपनी Balcony Garden में खिले हुए कुछ सुंदर फूल और साथ ही साथ शेयर करूँगी। आज से लगभग 45 से 50 दिन पहले मैंने एक composed बनाने रखी थी जो कि आपके साथ में शेयर किया था उसका वीडियो भी, तो वो composed बन करके तैयार हो गई है। तो वो composed भी मैं आपके साथ में शेयर करूँगी किस तरीके से हम घर पर इस Lockdown के समय पर, इस पेंडेमिक सिचुएशन में अपने Plants के लिए घर की ही वेस्ट चीज़ों से किस तरीके से खाद बना सकते हैं और वो पौधों के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है। ठंडी खाद है, बहुत मतलब उसको गर्म खाद नहीं कहा जा सकता है। आप किसी भी तरह के पौधों में उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो साथ ही साथ चलिए पहले शुरू करती हूँ पौधे कौन-कौन से फूल खिले हैं। तो ये है डायंथस का और ये रेड कलर के आप देख रहे हैं साल्विया के। तो साल्विया का मौसम तो अब चला गया है, इसमें अभी बहुत सारे फूल थे, मैंने अभी इसको आ, कटिंग कर दी थी। अभी बहुत सारा काम करना बाकी है Balcony में, क्योंकि मेरे बीमारी के साथ-साथ मेरे Plants की भी देखभाल नहीं हो रही है। हालाँकि ये देखिए बोगनविला के वाइट कलर के फूल निकले हैं दोबारा से इसमें नए और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहे हैं। अभी-अभी निकलने शुरू हुए हैं, तो अभी कुछ दिनों के बाद में ये पूरा भर जाएगा बोगनविला फूलों से। और ये देखिए पिटूनिया का फूलों वाला पौधा है ये, अभी हालाँकि इसका सीज़न जा चुका है, जाने वाला है, लेकिन ये अभी भी फ्लावरिंग कर रहा है। इसके बाद में हाइब्रिड विंका है, जो कि ये मेरे पास दो कलर में है। एक ये मेजेंटा कलर का विंका है हाइब्रिड वाला, और एक आपने वीडियो की स्टार्टिंग में देखा पिंक कलर का। इसके बाद में एक विंटर फ्लावरिंग प्लांट ही है गजानिया, जो कि अभी भी फ्लावरिंग कर रहा है, बहुत अच्छे से कर रहा है। हालाँकि मैं इसकी बिल्कुल भी देखभाल नहीं कर पा रही हूँ अपने तबीयत ख़राब के चलते, आपको पता ही है सभी फ्रेंड्स को, लेकिन फिर भी इसमें वाटरिंग करती हूँ, सनलाइट अच्छी मिल रही है तो अभी इसमें फ्लावरिंग हो रही है। हालाँकि इसमें fertilizer वगैरह देती या प्रूनिंग वगैरह अभी और करती तो और, और अच्छे से चलता। इसके अलावा आज खिले हैं मेरे पोर्चुलका का के ये कुछ फूल, पीले रंग के पोर्चुलका के फूल मैंने लगाए हुए हैं। ये कटिंग से बहुत ही आसानी से चल जाता है पौधा। तो ये देखिए इसका एक ज़रूरी काम होता है कि जब इसके फूल खिलने के बाद में सूख जाते हैं तो इसको यहाँ से पिंच कर देना चाहिए या फिर इसकी जो सूखे हुए फूल होते हैं उसको हटा देना चाहिए। इससे क्या होता है, बाकी के फूल खिलने में आसानी होती है।
और बहुत ही जल्दी खिलते हैं। इसके बाद में अगला आ गया और ये पिटूनिया, ये पर्पल कलर का पिटूनिया है। किसी फ्रेंड ने पूछा था कि ये कौन सा फ्लावर है, तो ये विंटर फ्लावरिंग प्लांट है। हालाँकि इसके ऊपर देखिए पेस्ट बीमारी सी लग गई है, आप देख रहे होंगे मेरे पौधों के ऊपर कुछ धारियाँ सी पड़ी हुई हैं, जिसकी वजह से इसमें पेस्ट लगने का खतरा है। और ये देखिए इसके ऊपर मिली बग भी लगा हुआ है, ये दूसरे गजानिया के ऊपर। तो इसके ऊपर नीम ऑयल, जैसे अगर इस टाइम पर आपके पौधों में कोई भी पेस्ट वगैरह लगे हों तो आप एक लीटर पानी में लगभग आधा चम्मच नीम ऑयल को मिक्स करके उसको, उससे स्प्रे कर देंगे तो बहुत अच्छे से आपका ये पौधे चलते रहेंगे, सारे पेस्ट भी निकल जाते हैं। टाइम टू टाइम इसको करना पड़ेगा आपको। और ये है सिलोसिया का प्लांट जो कि फिर से देखभाल मांग रहा है, अभी थोड़ी सी करूँगी इसकी देखभाल भी। और ये है मेरा देसी वाला विंका जो कि काफ़ी अच्छे से फ्लावरिंग करता है। और ये तो जैसे इसका नाम है सदाबहार, वैसे ही ये सदाबहार हमेशा फूल देता रहता है। तो चलिए अब दिखाती हूँ आपको अपनी जो composed खाद थी मैंने बनाई थी। तो ये लगभग 45 से 50 दिन हो गए हैं मैंने इसको किस तरीके से बनाया था कि बता देती हूँ आपको बहुत ही जल्दी जल्दी से। सबसे पहले मैंने इस मटके के अंदर मैंने एक लेयर मिट्टी की लगाई थी। उसके बाद में मैंने फ्रूट एंड वेजिटेबल पील्स जो होते हैं वो छोटे-छोटे टुकड़ों में मैंने रखे थे इसके ऊपर, और उसके बाद में एक लेयर मिट्टी की और एक layer fruit and vegetable peel, इस तरीके से करते हुए मैंने पूरे मटके को ऊपर तक फिल कर लिया था। और इसमें मैंने मटर भी डाले थे काफ़ी सारे, और नीचे मैंने कागज़ की एक परत बिछा दी थी, कागज़ के टुकड़ों की परत बिछा दी थी जिससे कि इसमें मॉइस्चर रहे। और उसके बाद में जब मेरा ये मटका पूरा भर गया था तो मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा छाछ डाला था और थोड़ा सा मैंने डाला था इसके अंदर गुड़। उसके ऊपर से भी मैंने एक लेयर मिट्टी की लगा दी थी। और उसके बाद में मैंने इस मटके को 20 दिन तक तो बिल्कुल भी छेड़ा नहीं था। उसके बाद में 20 दिन के बाद में मैंने इसको एक या दो बार मैंने चलाया है। उसके बाद में आज मैं देख रही हूँ तो मेरी ये खाद देखिए बिल्कुल बन करके रेडी हो गई है। जो फ्रेंड बोलते हैं कि इस composed में घर पर बनाते समय कीड़े हो जाते हैं, तो उन सभी फ्रेंड्स के लिए मैं बताऊँ कि वो बार-बार चेक ना करें composed, क्योंकि बिना इसके अंदर आपके बैक्टीरिया बने या कीड़े हुए आपकी fertilizer बनेगा नहीं। और अगर आप बार-बार चेक करेंगे और आप बार-बार कीड़े देखेंगे तो आपका मन हट जाएगा, इसीलिए इसको ढक करके अच्छे से रख देते हैं। और ये देखिए इसमें एक बार भी पानी डालने की ज़रूरत नहीं लगी मुझे, क्योंकि इसमें मैंने जो फ्रूट्स और वेजिटेबल पील डाले थे वो काफ़ी मॉइस्चर वाले थे। तो और मैंने इसके ऊपर संतरे के छिलके भी डाले थे ऊपर से, जिसकी वजह से इसके अंदर कोई कीड़ा और फंगस वगैरह नहीं हुआ है और बहुत ही अच्छी और सूखी खाद मेरी बन करके ये तैयार हुई है। तो ये जो खाद है, इस खाद को हम एक एक मुट्ठी सभी पौधों में डाल सकते हैं और बहुत अच्छे से हमारे पौधों की ग्रोथ होगी। बिल्कुल फ्री में बन गई है, बिना किसी खर्चे के बनी है। और आप देखेंगे मेरा मटका भी बिल्कुल साफ़ है, मटके के अंदर कहीं पर भी कुछ भी आप देखेंगे गंदगी नहीं। बड़ी ही सफाई के साथ में हमारी ये कंपोस्ट खाद बन करके तैयार हुई है। और ये नीचे देखिए थोड़े से कागज़ चिपके हुए हैं जिसको मैं अभी खुरपी की हेल्प से निकाल दूंगी। तो ये देखिए थोड़ा बहुत तो रह ही जाता है जब हम कंपोस्ट बनाते हैं तो कागज़ थोड़ी देर में गलते हैं। अगर मैं इसको दो महीने तक के लिए लगभग रख देती, थोड़ा सा पानी का छिड़काव इसके ऊपर कर देती तो ये कागज़ भी गल जाते। लेकिन कागज़ गलाने का इतना कोई मतलब नहीं है, इसीलिए मैंने इसको अभी कंप्लीट कर दिया है। अगर आपको लगता है कि आपकी composट के अंदर थोड़े बहुत कीड़े नज़र आ रहे हैं तो आप इस composट को पहले एक दिन के लिए ऐसे ही छत पर छोड़ दें। तो मैं भी पहले इस composट को पहले एक दिन के लिए छत पर ऐसे ही धूप में छोड़ दूंगी, जिससे कि इसके अंदर की जो भी कीड़े वगैरह अगर आप लगता है, डाउट है कि भाई इसके अंदर होगा और मेरे पौधों को फंगस ना लग जाए या कोई प्रॉब्लम ना हो, तो मैं इसको एक दिन के लिए धूप में छोड़ दूंगी। हालांकि इसमें मेरी जो खाद बनी है बिल्कुल सूखी बनी है और बहुत ही अच्छी बनी है और एक दिन के बाद में मैं इस खाद को इस्तेमाल कर सकती हूँ। तो आशा करती हूँ इस Lockdown में और इस टाइम पर पेंडेमिक सिचुएशन के दौरान आप भी इस खाद, compost खाद को बनाएंगे और अपने पौधों को हरा भरा और स्वस्थ रखेंगे। बिल्कुल फ्री में बन गई है, बहुत ज़्यादा कोई मेहनत नहीं लगी है, कोई गंदगी नहीं हुई है, साथ ही साथ कोई बदबू भी नहीं आई है। और मैंने तो सिर्फ एक ही मटके में बनाई क्योंकि आप सभी को पता है स्वास्थ्य ठीक नहीं है और जब थोड़ा ठीक हो जाऊंगी तो मैं रेगुलर इसको कंटिन्यू करूंगी। और ये जो खाद है ना, इसको थोड़ा सा बचा करके नई composट बनाते टाइम हम अगर इसका इस्तेमाल करेंगे नीचे तली में, तो इसका जो नई वाली जो हमारी composट बनेगी उसका प्रोसेस बनना तेज़ हो जाएगा और वो और भी ज़्यादा जल्दी बनेगी। तो है ना, है आम के आम गुठलियों के दाम। देखिए अपने घर का वेस्ट भी यूज़ हो गया और हमारी खाद भी बन गई और साथ ही साथ हम जो गार्बेज में डालते हैं ये चीज़ें वो यूटिलाइज़ हो गई हैं और हमारे पौधे भी इससे हरे भरे और स्वस्थ रहेंगे। तो इसको अगर आप दो या तीन मटके लेंगे तो एक के साथ एक आपका ये, अ, रिसाइकल होता रहेगा वेस्ट और आपकी खाद भी आपको कभी कम नहीं पड़ेगी पौधों के लिए। और इसमें कोई छेद नहीं था, मटके में मैंने कोई होल नहीं किया था। आप ये भी देख लीजिए, बहुत ही आसानी से इस तरीके से बन जाएगा। और आप सभी फ्रेंड्स को मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगी कि अभी, थोड़ा सा मेरा क्वारंटाइन पीरियड जो है वो अभी जारी है, इसकी वजह से मैं आपके साथ में कोई और तरह के वीडियो शेयर नहीं कर पा रही हूँ। जैसे ही ये पीरियड ख़त्म होता है वैसे ही मैं आपके साथ में डीआईवाई होम डेकोर और भी तरह के वीडियो जल्दी ही लेकर के आऊँगी। फ़िलहाल आज का वीडियो इतना ही था। आशा करती हूँ आपको पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा, हेल्पफुल रहा तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें। मैं जल्दी मिलूँगी आपसे नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए बी हैप्पी, बी एक्टिव। अपना और अपने परिवार का ख्याल रखिए और खुश रहिए और पौधे लगाते रहिए। Bye bye.